कि जिस तंपनीगे शेर्स ाइपिएफ में गए हैं से एन्टाइटलमेंटले क्रॉप्ट करी। एन्टाइटलमेंटले क्रॉप्ट प्रणने के बाद M.C.A की वैबसाइट पर आइपीएफ form 5 वैब फॉंम को ही सिल करे। IPF फॉर्म में जितने भी डॉक्यूमेंट्स मेंचेंड हैं उन सब की प्रिंट टाउंट्स निकाल लें IPF फॉर्म के साथ बागी सारे डॉक्यूमेंट्स अटाच करके उसको उस कंपनी के नौरल आफिसर को भेज़ने अधार पर कंपनी आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरिफाय करती हैं और आपके लेम के अगेंस्ट वेरिफिकेशन रिबॉर्म करती हैं IPF Authority उसके बाल आपके Shares और Dividends को अप्रूफ करके उसको आपके डारेक्ली डीमेट अकाउंट में ट्रांसफर करती है इन्हें Electronic Firm